Good morning, welcome back to my channel Sadhana study GK. आज के जितने भी Current Affairs हैं हम इस video में करेंगे। साथ में प्रश्न से संबंधित जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो भी देखेंगे। सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो हर आगामी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो video को ध्यान से और लास्ट तक देखें। क्वेश्चन नंबर एक, भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक सन 2021 में 180 देशों की सूची में भारत कौन से स्थान पर रहा है? उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, पचासवें स्थान पर। पचासवें स्थान पर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की तरफ से जारी एक रिपोर्ट भ्रष्टाचार अवधारणा सूचकांक सन 2021 में 180 देशों की सूची में भारत पचासवें स्थान पर रहा, जबकि 2020 में भारत छियासवें स्थान पर था। इस लिहाज से भारत में यह सुधार और बेहतर है। इस सूचकांक में अट्ठासी के स्कोर के साथ डेनमार्क पहले स्थान पर रहा। क्वेश्चन नंबर दो, रामगढ़ विश्वधारी वन जीव अभ्यारण्य को हाल ही में किस राज्य के चौथे बाघ अभ्यारण्य के रूप में अनुसूचित करने की घोषणा की गई है? उत्तर है Rajasthan, option number D. Rajasthan Ramgarh Vishdhari वन्यजीव अभ्यारण्य को हाल ही में राजस्थान के चौथे बाघ अभ्यारण्य के रूप में अनुसूचित करने की घोषणा की गई। यह रामगढ़ विश्वधारी अभ्यारण्य एक हजार इकहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला होगा। इस अभ्यारण्य को वर्ष उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था। अभ्यारण्य के मुख्य क्षेत्रों में आठ गांव हैं। कुल कितने गांव हैं? आठ। और इस अभ्यारण्य को उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था। और ये कितनी दूर में फैला है? एक हजार इकहत्तर वर्ग किलोमीटर में। क्वेश्चन नंबर तीन, ब्रांड फाइनेंस 2022 ग्लोब 500 रिपोर्ट के अनुसार किस ब्रांड ने 2022 में सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में अपनी स्थिति बरकरार रखी है? उत्तर है एप्पल, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में ब्रांड फाइनेंस 2022 ग्लोब 500 रिपोर्ट के अनुसार एप्पल ब्रांड ने 2022 में सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में अपनी स्थिति बरकरार रखी है। यह फाइनेंस ग्लोब 500 रैंकिंग इतिहास में दर्ज की गई अब तक की सबसे अधिक ब्रांड वैल्यू है। इस लिस्ट में अमेजन दूसरे और गूगल तीसरे स्थान पर रहा। अमेजन दूसरे और गूगल तीसरे स्थान पर रहा, एप्पल पहले स्थान पे है 2022 ग्लोब 500 रिपोर्ट के अनुसार। क्वेश्चन नंबर फोर, रू रूस, चीन, ईरान की सेना ने हाल ही में किस खाड़ी में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास चीरू टू क्यू बाईस आयोजित किया है? उत्तर है ओमान की खाड़ी में। चीन, रूस, ईरान संयुक्त नौसैनिक अभ्यारण्य ची you to Q बाईस कहाँ आयोजित किया है? ओमान की खाड़ी में।
चीन, रूस, चीन, ईरान की सेना ने हाल ही में ओमान की खाड़ी में संयुक्त नौसैनिक अभ्यास चीरू टू क्यू बाईस आयोजित किया है, जिसका उद्देश्य तीनों देशों की नौसेनाओं के बीच व्यवहारिक सहयोग को गहरा करना है। इस नौसैनिक अभ्यास में 140 युद्ध पोत और लगभग 10,000 सैन्य कर्मियों के साथ 60 से अधिक विमान भाग लेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में किस ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया है? उत्तर है नीरज चोपड़ा को। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट नीरज चोपड़ा को परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया है। नीरज चोपड़ा भारतीय सेना में सूबेदार हैं। उन्होंने सन 2016 में नया नायब सूबेदार के सीधे प्रवेश के रूप में चार राजपूतान राइफल में दाखिला लिया था, इसलिए उन्हें। क्वेश्चन नंबर छह, मरा कक्करह अरेबिकदलिंते सिंगम और किस इंडियन मूवी को ऑस्कर 2022 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? उत्तर है जय भीम। जय भीम मराकक्कर अरेबिदलिंते सिंगम और जय भीम इंडियन मूवी को ऑस्कर 2022 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। जय भीम मदर इंडिया, सलाम बॉम्बे और लगान के बाद ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाली चौथी भारतीय फिल्म है, जबकि माराकक्कर को ग्लोब कम्युनिटी ऑस्कर अवार्ड 2021 के लिए भी नामांकित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सात, बीसवें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारत से पीएस विनोथराज निर्देशित किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता है? उत्तर है कुछ गलंग कुंछ गल कुंचगंगल। बीसवें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में भारत ने पी एस विनोथ राज निर्देशित फिल्म कुंचगल ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जीता है, जबकि जयसूर्या को रंजीत शंकर निर्देशित फिल्म शनि के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। क्वेश्चन नंबर आठ, अट्ठाईस जनवरी को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? उत्तर है डेटा गोपनीयता दिवस। गोपनीयता दिवस मनाया जाता है अट्ठाईस जनवरी को। डेटा गोपनीयता दिवस अट्ठाईस जनवरी को विश्व भर में डेटा गोपनीयता दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत 28 जनवरी 1981 से की गई थी, लेकिन साल 2006 में यूरोप के एक प्रसिद्ध ने 26 अप्रैल 2006 को हर वर्ष डाटा संरक्षण दिवस मनाने के मनाने का फैसला लिया था, जब जिसे अब हर साल 28 जनवरी को ही मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किस देश ने हाल ही में सत्रह हजार एक के तीन सौ दो कलाशिकोव स्टाल राइफलें भारतीय सशस्त्र बलों को सौंप दी है? उत्तर है रूस ने। रूस ने हाल ही में सभी सत्तर हजार एक के दो सौ तीन कलाश्निकोव स्टाल राइफलें भारतीय सशस्त्र बलों को सौंप दी हैं, जिसमें से जिसमें से छह लाख सत्तर हजार राइफलों का अवार्ड दिया था। इसके लिए भारत और कलाशिकोव के बीच अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस अनुबंध की लागत पाँच हजार एक सौ चौबीस करोड़ रुपए है। Daily current affair video देखने के लिए हमारे चैनल sadhana study gk को सब्सक्राइब करें और video को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। अपने दोस्तों को video शेयर करें ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिले। आपका दिन मंगलमय हो। Thanks for watching.